नमस्ते किसान भाईयों आप सभी का स्वागत है लर्न इंडिया वित्फी के चैनल में और मैं हूँ आपका अपना दोस्त पुश्पिंदर कुमार और आज हम आए हैं 36 गड़ के जिला कोंडा गाउ तैसील माकडी और गाउ कोडमा और हमारे साथ हैं किसान भाई फ्रेम राज जो कि इन्होंने ये मक्का फ्रेसिंग का रेंफोर्स ब्रैंड का फ्रेसर खरीदा है और इन किसान भाई से हम इस फ्रेसर के बारे में जानकारी लेंगे कि इनको ये रेंफोर्स का फ्रेसर खरीदने के बाद कैसा लगा और इसकी जो मक्का की फसलगी गाई है वो कैसी कर र इन पोर्स जो त्रेसर मक्का वाली जो लेके आये हैं वह बहुती अच्छा सांदार त्रेसर है इनके बार में और यह आपके सामने में जो चल रहा है देख सकते हैं आप और एक गंटा में लगबग 60-65 की कुंटल निकालता है बहुत मसीन है दिकाते हैं पहुती अच्छा संधर ने निकाल निकाल तेरी दो कि यह तो मक्ता इधर निकालता है और इसकी जो डेंटल है कच्छडा वह पीचे साइड बहुती सपाई करके देती है यह मसीन वीच को हम आपको दिखाते हैं इधर पूरा कच्छडा इधर से निकलता है और इसका जो बाकी मक्ता का जो डेंटल इधर निकालता है तो बहुती अच्छा सांदार त्रेसर है और यहां डालने के लिए बंदे ज्यादा चाहिए लेवर और जितना अच्छा डालेंगे इसमें उतना अच्छा मसीन दाना निकाल के देता है तो देख लिए आपने किसान भाईयों इस मसीन को आप देखिए वीडियो के माद्यम से आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छा इस त्रेसर मसीन से दाना जो है वो अच्छा निकल रहा है यहां लेवर कमी नहीं होनी चाहिए इतना अच्छा से लेवर यहां लेवर होंगे उतना अच्छा इस मसीन इस निकाल को देखिए अच्छा अच्छा निकलता है बाईयों यह बहुती अच्छा त्रेसर है रेनपोर्स का जो पुरब बारत में नमबर वन त्रेसर मेरे को लग रहा है देखने के बाद और आपसे यह निवतन है अगर कोई भी त्रेसर अगर लेना चाहते हैं तो आप रेनपोर्स त्रेसर को अपना हैं और इस त्रेसर के माध्यम से आप मका निकाल सकते हैं वह बहुती अच्छा त्रेसर है नमस्त किसान भाईयों कैसी लगी हमारी वीडियो और अपना फीड़ बैक हमारे साथ जरूर शेयर करें और आधिक वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स फॉर वाचिंग लाईयो लूप में और लाईयों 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 झाल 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 झाल